मुख्तार अंसारी का परिवार गरीबों पिछड़ों के मान सम्मान की लड़ाई लड़ा है। Lotan Ram Nishad था, मारता तमाचा खींच के वहीं पर तुरंत। एक और है, कोई ऐसा सगा नहीं संजय ने जिसको ठगा नहीं हो। GAIL SAIL BHEL rail O N G C N T P C power plant हो। अगर दो हज़ार चौबीस में जनता ने गलती कर दिया तो बाबा पटेल को भगाऊंगा। कानपुर में गई है, अब वहीं स्कूल कॉलेज देखा है। अब कोई अपने पिता का, का अंतिम संस्कार न कर पाए। वो जो सलवार समीज पहनकर रामलीला मैदान से भाग गया था भगोड़ा, रंगवा देखकर हम लोगों से सामंती पूछते थे। Lotan Ram की निषाद की दो बेटियां, एक इंटर कॉलेज में लेक्चरर हो गई। एन डी ए का मतलब बता दो आप क्या होता है, what is the means of N D A. अरे राम मंदिर बनवा दिया, प्रोपेगेंडा। अरे रामनवमी अभी तीन चार दिन के बाद शायद आने वाली है। यह देश विक्रेता है या देश की अर्थव्यवस्था को चौपट करने का काम। मैं हराऊंगा, देख लेना, राजेंद्र बिंद को जिताऊंगा। थूक के चाट ले, मुखबिरी का काम करे, वो क्रांतिकारी और देशभक्त होंगे। देखिए यहाँ तमाम सामंती जो है गरीब गुरबा समाज की जमीन को फर्जी तरीके से रजिस्ट्री करा लेते थे, उनकी बहन बेटियों की आबरू लूटने का काम करते थे, घर से बेदखल करने का काम करते थे। तो माफियाओं के विरुद्ध जो है, सामंतों के विरुद्ध जो है Afajal Ansari के परिवार का मुख्तार अंसारी की बगावत रही है। तो उन्नीस सौ बानवे में जब साइकिल से जोगा साहिब जाता था, कौशलपुर जाता था, पातेपुर जाता था, चाहे सोन सोनवानी हो, रेणमार हो, गोड़ौर हो, चाहे कुंडेसर और कबीरपुर कबीरपुर हो, शेरपुर हो, रंगवा देखकर हम लोगों से सामंती पूछते थे, कहाँ से आल हुए, कहवा जइबे, उ जाने कहे नंजतिया ये है। तो देखो हमेशा जो है मुख्तार अंसारी का परिवार गरीबों पिछड़ों के मान सम्मान की लड़ाई लड़ा है। और जिस तरह से भारतीय जनता पार्टी ने चुनावी बेला में पवित्र रमजान के महीना में अतीक और अशरफ की तरह जो है साजिश करके जहर दे करके उनको रास्ते से हटाने का काम किया है, इस चुनाव को हिंदू और मुसलमान बनाने का काम किया है।
तो क्या तो क्या आप भी
ये हिंदू मुसलमान की राजनीति अब नहीं चलेगी। हमारे गरीब, हमारे तमाम बे, बेटे और बेटियां, चाहे सवर्ण समाज के हो, चाहे O B C S C S T minority के हो, तमाम लोग जो है बेरोजगारी का दंश झेल रहे हैं। पढ़ लिख करके हमारे बच्चे दर दर की ठोकरें खा रहे हैं। तमाम बेटियों की शादी नहीं हो पा रही, हाथ पीला नहीं हो पा रहा है। तमाम हमारे बेरोजगार बच्चे जो है कि आत्महत्या करने को मज, मजबूर हैं। तो ये भारतीय जनता पार्टी जिस तरह दहशत की राजनीति कर रही है, सरकारी संस्थान उपक्रमों को बेच करके निजी हाथों में, अडानी अंबानी के हाथों नीलाम करके नौकरी और रोजगार के अवसर को खत्म करने का काम कर रही है, लोकतंत्र और संविधान को खत्म करके जो है स्त्री शूद्रों धियताम की व्यवस्था वाली मनुस्मृति के विधान को लागू करना चाहते हैं। O B C S C S T minority विरोधी गुरु गोलवलकर की दो किताबें bunch of thoughts, we are our nation who defined की नीतियों को लागू करना चाहते हैं। और जब जब सांप्रदायिक ताकतें, मंडल विरोधी और अंबेडकर विरोधी ताकतें अपना फंड फैलाती हैं तो समाजवादी विचारधारा के लोग उनके फंड को कुचलने का काम करते हैं। ममता दीदी बंगाल में भारतीय जनता पार्टी के रथ के पहिया को उखाड़ फेंकेगी और बिहार में हमारा भतीजा तेजस्वी यादव, जिसने जो कहा वो करके दिखाया, उसने दस लाख नौकरी देने का वादा किया था। अब देख लेना, नौकरियों की वहाँ बाढ़ आ गई। उत्तर प्रदेश के कई हजार बेटे और बेटियां उत्तर प्रदेश में नौकरी नहीं मिली, जिसको जंगल राज कहते थे, उस बिहार में नौकरियां मिली। Lotan Ram की निषाद की दो बेटियां, एक इंटर कॉलेज में लेक्चरर हो गई, एक प्राइमरी की टीचर हो गई। तो ये ज्यों या कुशीनगर के रास्ते से आएंगे, चाहे बलिया बक्सर के रास्ते से आएंगे, चाहे Gazipur चंदौली के रास्ते से आए, भारतीय जनता पार्टी के रथ के पहिया को उखाड़कर गंगा और कर्मनाशा में फेंक दिया जाएगा।
तो उस समय जो एन डी ए की गठबंधन सरकार है वो कहते हैं कि आपके पास प्रधानमंत्री का चेहरा नहीं, किसको आप लोग प्रधानमंत्री बनाएंगे यह बताएं पहले।
पहले एन डी ए का मतलब बता दो आप क्या होता है। What is the means of N D A? National dealership of Adani.
तो वो डेमोक्रेटिक अलायंस का,
Ali Baba चालीस चोरों का चोरों का यह गिरोह है भैया। देखो ये देश के सारे संस्थान कहते कांग्रेस ने सड़सठ साल तक देख के लूटा। आप बता दो आपके गांव में प्राइमरी का स्कूल है किसने बनवाया है? पावर हाउस किसने बनवाया है? GAIL SAIL BHEL rail O N G C N T P C power plant हो, आ, कोल कोल माइंस हो, एयरपोर्ट हो, आ, रेलवे वर्कशॉप हो, चाहे रेलवे के कारखाना हो, चाहे रेलों का जाल फैलाना हो, चाहे नहरों बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजना के माध्यम से पावर प्लांट स्थापित करना। आज यहाँ के लोगों को भरपेट भोजन मिल जा रहा है। ये Gazipur के लोग ऊसर, हम लोगों के बचपन में ऊसरा ऊसर का मिट्टी उड़ती थी, आज वहाँ गेहूँ और चावल हो रहा है, एक बिस्सा में तीन मन हो रहा है। ये कांग्रेस पार्टी और समाजवादियों की देन है। और ये भारतीय जनता पार्टी पाँच किलो राशन का प्रोपगंडा करके, अरे भाई दो हज़ार चौदह से पहले आप बताओ क्या सफ़ेद कार्ड और लाल कार्ड नहीं था क्या? कांग्रेस पार्टी ने खाद्य सुरक्षा अधिनियम दो हज़ार तेरह बनाया, तो उसमें किसकी सरकार थी? डॉक्टर मनमोहन सिंह की सरकार थी ना। आर टी ई किसने बनाया? सबको शिक्षा का अधिकार किसने दिया? कांग्रेस पार्टी ने देने का काम किया, लालू प्रसाद यादव के प्रयास से, मुलायम सिंह यादव के प्रयास से किया। और यह समाजवादी पार्टी सबसे जो अहम मुद्दा हमारा हमारा है ये भ्रष्टाचार, भ्रष्टाचार मिटाने की बात हो, वो जो सलवार समीज पहनकर रामलीला मैदान से भाग गया था भगोड़ा, आप नहीं जाने अन्ना की अन्ना कहाँ चले गए हैं, अन्ना कहाँ समाधि ले लिए हैं। ये लोगों को आगे करके जो है भ्रष्टाचार के मुद्दे पर भाजपा की दो हज़ार चौदह में सरकार बनी।
तो यहीं हम थोड़ा सा मुक्त
अरे भ्रष्टाचारियों का आ, का गैंग है, अली बाबा चालीस चोरों का गिरोह है, देश के लुटेरों और देश के विक्रेताओं की ये टीम है। आप बताओ इलेक्टोरल बांड जो है, चुनावी जो चंदा है, किसने लिया है? ये भारतीय जनता पार्टी वाले। अरे राम मंदिर बनवा दिया प्रोपेगेंडा, अरे रामनवमी अभी तीन चार दिन के बाद शायद आने वाली है। आप बताओ बाईस जनवरी को राम के प्राण प्रतिष्ठा कर दिया, वहाँ पर मंदिर का उद्घाटन आधे अधूरे का कर दिया। एक तरफ सनातन की बात, एक तरफ सनातन को लात मारते हो। शंकराचार्यों ने चारों शंकराचार्यों ने कहा कि यह धर्म के विरुद्ध हो रहा है, सनातन परंपरा के विरुद्ध हो रहा है, लेकिन चुनावाचार्य नरेंद्र मोदी जी, मैं तो कहता हूं Narendra Modi is an international liar. अगर झूठ बोलने का अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर नोबेल पुरस्कार की तरह कोई पुरस्कार हो तो देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को देना चाहिए। राहुल गांधी हो, चाहे हमारे माननीय अखिलेश यादव जी हो, हम लोग एक मुद्दा है, जातिवार जनगणना कराओ और संविधान के अनुच्छेद संख्या पंद्रह चार सोलह चार एक के तहत जो है जिसकी जितनी संख्या भारी उसकी उतनी हिस्सेदारी। अब केवल कार्यपालिका में ही आरक्षण से काम नहीं चलेगा, अब हम कार्यपालिका में भी लेंगे, विधायिका में भी लेंगे, न्यायपालिका में भी ले, लेंगे। दो हज़ार चौबीस में बदलाव करना है, इंडिया गठबंधन।
यहाँ के यहाँ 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 के हम लोग बात कर रहे हैं, मुख्तार अंसारी जी के जनाजे में उनके बेटे abbas ansari शामिल नहीं हुए। सुप्रीम कोर्ट की कहीं ना कहीं ये गाइडलाइन की अनदेखी हुई है।
आप ये बताओ, अब कोई अपने पिता का का अंतिम संस्कार न कर पाए, उस शोक शोक संतप्त उनको पेरोल नहीं मिलेगा। फूलन देवी का हत्यारा जिसको आजीवन कारावास हुआ था, शेर सिंह राणा, दो हज़ार चौदह में जब नरेंद्र मोदी प्रधानमंत्री बने, हमारे पड़ोसी राजनाथ सिंह गृह मंत्री बने, उनकी रिश्तेदारी का था, तो बताओ कि शेर सिंह राणा को जो है पेरोल कितने दिन का होता है? पढ़े हो कुछ कानून? चौदह दिन का, नहीं तो चालीस दिन का। और पेरोल पर छोड़ा गया, अभी छुट्टा साड़ की तरह घूम रहा है, छत्री गुल गौरव। बताओ इस तरह का करके। और दो हज़ार अठारह के विधानसभा चुनाव में मध्य प्रदेश के उसी फूलन देवी के हत्यारे शेर सिंह राणा को स्टार प्रचारक भाजपा ने बनाया था। ए, अब देखो भैया, तेरह परसेंट आबादी हमारी है, इन्होंने राम और निषाद राज की मित्रता के नाम पर मल्लाह केवट बिन धीवर कहार गोड़िया तुरहा बाथम माझी का वोट लूटने का काम किया। काठ की हानि बार बार नहीं चढ़ती, एक बार चढ़ती है। गलती हो गई, चौदह में हुई, सत्रह में हुई, उन्नीस और बाईस में, लेकिन अब चौबीस में गलती नहीं दोहराना है।
तो इसमें चालीसवां जो इनका है मुख्तार अंसारी जी का, उसके क्या पहले कहीं ना कहीं उनके बेटे को पैरोल दिया जाना, मतलब मिलना चाहिए जमानत की नहीं?
और देखिए, क्या भारतीय जनता पार्टी पर आप विश्वास कर सकते हैं? वो लोकतंत्र का गला घोटने का काम कर रही है, जिनसे अपने मुकदमे खत्म कराने के लिए अमित शाह ने जिस जज को आगे किया, रिटायर होने के बाद उनको बताओ केरल का राज्यपाल बना दिया, किसी को जो है राज्यसभा में भेज दिया। आप देखे होंगे ना, वो पिछले वाले वो कौन थे, गोगोई, उनको रंजन गोगोई को आप बताओ, इनको जो है कि राज्यसभा में भेज दिया। ये भारतीय जनता पार्टी वाले चरित्र एकदम, ये बीजेपी का नाम तो हो जाना चाहिए बलात्कारी शरणागत झूठलेबाज पार्टी, देश विक्रेता पार्टी। इनका कोई चाल और चरित्र नहीं है। यह देश विक्रेता है, यह देश की अर्थव्यवस्था को चौपट करने का काम कर रहा है।
तो ये बताएं बार बार कैसे जीत रहे हैं?
सर
दो हज़ार चौदह में जीते हैं, फिर उन्नीस बाईस, मतलब सब जीतते ही जा रहे हैं।
अब खेल खत्म, जनता है कि सब कुछ जानती है। अब ये लोकतंत्र संविधान को बचाने के लिए जातिगत जनगणना करा करके समाज समानुपातिक प्रतिनिधित्व के लिए हम लोग जो है पीडीए फार्मूला के तहत जनता के बीच में जा रहे हैं। जनता समझ रही है और पूरा मन जनता ने बना लिया है कि दो हज़ार चौबीस में अपने वोट की ताकत से चोट पहुंचाकर समाजवादी पार्टी की साइकिल को दौड़ाना है, इंडिया गठबंधन को सेवेंटी प्लस सीटें जिताना है। और भाजपा दो हज़ार चार दो हज़ार नौ में उत्तर प्रदेश में जो स्थिति रही है उसी स्थिति में दहाई भी नहीं पहुंचने दिया जाएगा।
तो पीडीए से पल्लवी पटेल को फिर क्यों बाहर कर दिया गया आपके?
आप देखो, पल्लवी पटेल को दस बार सोचना चाहिए, अनुप्रिया पटेल को सोचना चाहिए। दो हज़ार दो दो हज़ार में जब राजनाथ सिंह मुख्यमंत्री थे, पीडी टंडन पार्क में, ख्याल करना इलाहाबाद का, प्रयागराज का, हड्डी पसलियां तोड़ दी गई थी, इतनी हड्डियां चूर चूर की गई थी। तो ये सब जमीर को बेच दिए, एक गुलामी को स्वीकार कर लिए। और देखो, सामाजिक न्याय की लड़ाई, मान सम्मान और स्वाभिमान की लड़ाई लड़ना सबके बूते की बात नहीं होती है। तो यह लड़ाई अब जो है, यह अनुप्रिया पटेल हो चाहे पल्लवी पटेल हो, जिस तरह का निजी स्वार्थ में काम कर रही हैं। ये तीन जो परिवारवादी पार्टी चलाते हैं, एक मंगरुआ जो आ, हस, वो जो मंगरू एंड चंगू मंगू की प्राइवेट लिमिटेड पार्टी है, ब्रिजेश पाठक ने क्या किया, ठेगुना के बल बैठवा करके भाजपाइयों से माफी मंगवाने का काम किया।
तो उसको आप किस नजरिए से देखते हैं? क्या सामंतवादी हावी हो गए हैं?
ये पी डी ए का अपमान है, ये पी डी ए का अपमान है। और भारतीय जनता पार्टी जो है मनुस्मृति के विधान के अनुसार अरविंद राजभर को घुटना टिका करके माफी मंगवाने का काम किया।
तब पर भी तो वो हंस रहा था,
अगर Lotan Ram Nishad रहता मारता तमाचा खींच के वहीं पर तुरंत। हम लोग सम्मान और स्वाभिमान से समझौता नहीं कर, करते हैं। अगर ओम प्रकाश राजभर का सम्मान सम्मान बचा है, जमीर जिंदा है, तो वो टिकट अरविंद राजभर का भाजपा को फेंक देना चाहिए, थूक देना चाहिए।
तो कहीं ना कहीं वो मुस्कुरा रहा था, उसको घुटने पर ला रहे थे तब भी वो मुस्कुरा ही रहा था।
अरे इन बेईमानों को ना एकदम बेशर्मी की हदें पार कर गई। एक ठो और है, कोई ऐसा सगा नहीं संजय ने जिसको ठगा नहीं। वो गोरखपुर यहाँ ठग आया, एक लुटेरा आया पच्चीस जून दो हज़ार ग्यारह को हमारी ही अंगुली पकड़ करके चलना सीखा, और एक बेटा को भाजपा से सांसद, दूसरे बेटा को भाजपा से विधायक, अपने एम एल सी भाजपा से और मंत्री बन गए। निषाद पार्टी कहाँ गई, कौने जगह गई? और एक वह है हस्बैंड एंड वाइफ वाली पार्टी, अपना दल एस, अनुप्रिया पटेल एंड आशीष पटेल की प्राइवेट लिमिटेड कंपनी। इन सारों की दुकान जो है देख लेना आप दो हज़ार चौबीस में बंद होने वाली।
तो इस बार तीसरी बार मिर्जापुर लोकसभा से फिर से मैदान में है।
मैं हराऊंगा, देख लेना, राजेंद्र बिंद को जिताऊंगा, अनुप्रिया पटेल को भगाऊंगा। कानपुर में गई हैं, अब वहीं स्कूल कॉलेज देखा है। अब वो राजनीति, ये समाज के साथ गद्दारी करने वाले गद्दारों को क्या वो कुर्मी समाज का वोट ले लेंगी? कुर्मियों का भी सम्मान स्वाभिमान जाग गया है। और जिन कुर्मियों में साहू जी महाराज जी का और, और शिवाजी वीर शिवाजी का डी एन ए होगा, वह भाजपा और भाजपा गठबंधन के प्रत्याशियों की को वोट देने का काम नहीं करेंगे।
जाते जाते क्या कहना चाहेंगे, लोकसभा चुनाव दो हज़ार चौबीस है, फिर इसमें इधर पूर्वांचल की अगर बात करें तो एक पूरा धाक जमाए हुए थे मुख्तार अंसारी, अब इस दुनिया में नहीं है, Afajal Ansari जी मैदान में हैं, तो इन सब मुद्दों को लेकर के क्या कहना चाहेंगे?
देखिए दो हज़ार चौबीस का चुनाव कोई आम चुनाव नहीं है। अगर दो हज़ार चौबीस में जनता ने गलती कर दिया तो बाबा साहेब भीमराव अंबेडकर चार बच्चों की बलि चढ़ गई, उनके चार बेटे मर गए, मुंह नहीं देखे। उन्होंने कहा करोड़ों बेटों के भविष्य को लिखना है और बाबा साहेब भीमराव अंबेडकर के संविधान को खत्म किया जाए। सेंट्रल विस्टा का उद्घाटन हुआ अट्ठाईस मई को माफी वीर के जयंती के अवसर पर, जिनको ये एक फिल्म आई है वीर सावरकर, माफी वीर, अंग्रेजों से छह बार लिखित में माफी मांगे। और जब आई सी एस अधिकारी को चालीस रुपया पेंशन वेतन मिलता था तो उनको साठ रुपया पेंशन मिलती थी। तो यह अंग्रेजों की मुखबिरी करने वाले आर एस एस के वाले जो है ना, ये देश को कंगाल करने का और क्रांतिकारी जो अंग्रेजों से माफी मांगे, थूक के चाट ले, मुखबिरी का काम करे, वो क्रांतिकारी और देशभक्त होंगे।
तो उनको क्रांतिकारी वो लोग बताते हैं।